प्रश्न एक, निम्नांकित संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो यहाँ पे जो संख्या दिया हुआ है उसको आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो संख्या है तीन हजार दो सौ कौमा दस हजार आठ, दस हजार आठ, चौबीस हजार चार सौ सात, दो हजार दो सौ इकतालीस कौमा निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे, दस हजार दो सौ नौ, दस हजार उनतीस, तेईस हजार पाँच सौ आठ। तो संख्या है तीन हज़ार दो सौ, दस हज़ार आठ, चौबीस हज़ार चार सौ सात, दो हज़ार दो सौ इकतालीस, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे, दस हज़ार दो सौ नौ, दस हज़ार उनतीस, तेईस हज़ार पाँच सौ आठ। तो इसको क्या करना है? आरोही क्रम में। तो आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते क्रम, यानी छोटा से बड़ा। तो आरोही क्रम का मतलब क्या हुआ? बढ़ते क्रम, यानी छोटा से बड़ा। तो छोटा सबसे पहले यहाँ पे छोटी संख्या कौन है यहाँ पे? तो देखिए तीन हज़ार दो सौ, तेईस हज़ार है, ये तो बड़ा हो गया। तीन हज़ार दो सौ और दो हज़ार दो सौ इकतालीस, तो सबसे छोटा हो गया दो हज़ार दो सौ इकतालीस। तो यहाँ पे लिख लेंगे दो हज़ार दो सौ इकतालीस कॉमा, उसके बाद है तीन हज़ार दो सौ। देखिए दो हज़ार दो सौ इकतालीस से बड़ा है तीन हज़ार दो सौ, तो इसको लिखेंगे। अब तीन हज़ार दो सौ से बड़ा कौन है? तो तीन हज़ार दो सौ से बड़ा हो गया दस हज़ार दो सौ नौ है, दस हज़ार आठ है, दस हज़ार उनतीस है। उसके बाद तो चौबीस हज़ार है, तेईस हज़ार है, निन्यानवे हज़ार है। तो दस हज़ार आठ, देखिए दस हज़ार आठ तीन हज़ार दो सौ से यहाँ पे बड़ा है, तो दस हज़ार आठ लिखेंगे कॉमा। उसके बाद दस हज़ार उनतीस है, दस हज़ार दो सौ नौ है, तो दस हज़ार उनतीस इससे बड़ा है, दस हज़ार उनतीस, तो दस हज़ार उनतीस से बड़ा है दस हज़ार दो सौ नौ, दस हज़ार दो सौ नौ। अब दस हज़ार दो सौ नौ से बड़ा कौन है? तो दस हज़ार दो सौ नौ से बड़ा है, अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे है तेईस हज़ार पाँच सौ आठ, चौबीस हज़ार चार सौ सात। तो तेईस हज़ार पाँच सौ आठ लिखेंगे यहाँ पे। उसके बाद तेईस हज़ार पाँच सौ आठ से बड़ा है चौबीस हज़ार चार सौ सात और अंत में सबसे बड़ा है निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो यहाँ पे लिख देंगे निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो ये हो गया आरोही क्रम, यानी बढ़ते क्रम, यानी छोटा से बड़ा। तो देखिए सबसे छोटा, उससे बड़ा, फिर इससे बड़ा, इससे बड़ा और फिर अंत में सबसे बड़ा। तो इस तरह हम आरोही क्रम में लिख लेंगे। अगर अवरोही क्रम में कहता तो सबसे पहले बड़ा संख्या लिखते, उस, उसके बाद उससे छोटा और अंत में सबसे छोटा। तो आरोही क्रम मतलब हो गया बढ़ते क्रम और अवरोही क्रम मतलब होता है घटते क्रम। प्रश्न दूसरा, अंक को शून्य, तीन, पाँच, सात और आठ से बिना पुनरावृत्ति किए सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाएं और उनका अंतर ज्ञात करें। तो अंक क्या क्या दिया हुआ है? शून्य कौमा तीन, पाँच कौमा सात और आठ। तो ये जो अंक दिया हुआ है इससे बिना पुनरावृत्ति किए, पुनरावृत्ति मतलब होता है दोहराना, तो किसी अंक को दोहराना नहीं है, तो बिना पुनरावृत्ति किए सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाना है और उनका अंतर ज्ञात करना है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या, तो इन अंकों से मिलाकर के यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे। तो देखिए सबसे बड़ी संख्या लिखने के लिए यहाँ पे सबसे बड़ा अंक कौन है? सबसे बड़ा अंक आठ है, तो आठ को पहले लिखेंगे, आठ को पहले लिखेंगे। उसके बाद आठ, आठ से थोड़ा सा छोटा कौन है? सात, फिर सात को लिखेंगे। फिर सात से थोड़ा सा छोटा है पाँच, फिर पाँच से छोटा है तीन, तीन से छोटा है शून्य। तो ये हो गया घटते क्रम में संख्या को लिख दिए, ये अंक को लिख दिए हैं तो बन गया सबसे बड़ी संख्या। देखिए सबसे बड़ा आठ, फिर सात, फिर पाँच, फिर तीन, फिर शून्य। तो सबसे बड़ी संख्या हो गया सतासी हजार पाँच सौ तीस। इन अंकों से, इन अंकों को मिला करके सबसे बड़ी संख्या बन गया सतासी हजार पाँच सौ तीस। अब यहाँ पे लिखेंगे सबसे सबसे छोटी संख्या कह रहा है, सबसे छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या कैसे बनेगा इन अंकों इन अंकों से? तो सबसे छोटा यहाँ पे कौन है? शून्य है। सबसे छोटा कौन है यहाँ पे? शून्य है। तो शून्य को अगर पहले लिख देंगे तो शून्य पहले लिखने से कोई उसका महत्व नहीं रहता है, ठीक है। तो शून्य के शून्य के बाद जो सबसे छोटा है उसको लिखेंगे। तो शून्य के बाद सबसे छोटा कौन है? तीन है यहाँ पे, देखिए तीन है, तो तीन को पहले लिख लेंगे। तीन सबसे छोटा है शून्य के बाद, तो तीन लिखेंगे। अब तीन के बाद हम शून्य दे सकते हैं यहाँ पे, तीन के बाद शून्य देंगे, क्योंकि शून्य पहले दे देंगे तो शून्य का कोई महत्व नहीं होगा। तो तीन शून्य, अब लिखे, अब देखिए तीन से थोड़ा सा बड़ा पाँच है तो पाँच लिखेंगे, फिर पाँच से थोड़ा सा बड़ा सात है, फिर सात से बड़ा सबसे बड़ा कौन है? आठ है। तो ये हो गया सबसे छोटी संख्या तीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर। तो इन अंकों से सबसे बड़ी संख्या हो गया सतासी हज़ार पाँच सौ तीस और सबसे छोटी संख्या हो गया तीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर। अब क्या कह रहा है यहाँ पे? अब कह रहा है कि उनका अंतर ज्ञात करें। तो सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर, तो लिखेंगे अंतर बराबर सतासी हज़ार पाँच सौ तीस माइनस तीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर। तो सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी संख्या को घटा देंगे तो अंतर ज्ञात हो जाएगा दोनों का। तो सबसे बड़ी संख्या है सतासी हज़ार पाँच सौ तीस और सबसे छोटी संख्या है तीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर। तो इसको घटाने पे कितना आ जाएगा? तो दस में से आठ गया दो, दस में से आठ गया दो, उसके बाद ये हो गया दो, तो पैंचा लेगा तो बारह में से सात गया पाँच, ये हो गया कितना चार, तो चौदह में से पाँच गया नौ यहाँ पे लिखेंगे, ये हो गया छः, तो छः में से शून्य गया छः लिखेंगे, उसके बाद आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच, तो कितना आ गया छप्पन हज़ार नौ सौ बावन। तो सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर हो गया छप्पन हज़ार नौ सौ बावन, यानी इन अंकों से सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर हो गया छप्पन हज़ार नौ सौ बावन। तो इस तरह इसको हल करेंगे।